आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं कि which mode is best for learning. तो ये जो एनालिसिस हम कर रहे हैं, करने जा रहे हैं, ये एनालिसिस एक सर्वे के बेसिस पर है जो कि हमने हमारे यूट्यूब चैनल पे किया हुआ है and total participants were 550 students. तो इस सर्वे का जो रिजल्ट है मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ कि इस सर्वे में जो बच्चों की राय थी वो ये थी कि क्लासरूम कोचिंग को उन्होंने 65% वोट दिया, जबकि recorded lectures को 24% और Live classes को 11%। ये सर्वे हमारे यूट्यूब चैनल पे अभी भी लाइव है, आप चाहें तो जाकर इस सर्वे में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और अपना जो भी आपको ओपिनियन है वो वहाँ पर आप शेयर कर सकते हैं हमारे साथ। जैसा कि वोटिंग परसेंटेज मैं यहाँ बता रहा हूँ, क्लासरूम कोचिंग को 65% मिला है, जबकि recorded lectures को 24% और Live classes को 11%। तो ये जो रिजल्ट है इसको अगर हम स्टडी करें तो ये सर्वे अपने आप में बताता है कि क्लासरूम कोचिंग जो है वो पढ़ने का सर्वश्रेष्ठ विकल्प है। और जबकि अगर मैं ऑनलाइन कोचिंग के बारे में बात करूं तो ब-, ज़्यादातर बच्चों ने recorded lectures को Live classes से बेहतर माना है। तो जो अभी ट्रेंड है Live classes का, उसको सबसे कम वोटिंग मिली है, यानी बच्चों की नज़र में सीखने का सबसे अच्छा माध्यम क्लासरूम कोचिंग और उसके बाद recorded lectures है। तो अगर मैं बात करूं कि क्लासरूम कोचिंग सर्वश्रेष्ठ विकल्प क्यों है, तो इसके लिए जो है सबसे पहला जो एडवांटेज है क्लासरूम कोचिंग का वो ये है कि it has direct interaction with teacher. जब आप क्लास में जाते हैं तो आप टीचर के साथ डायरेक्ट इंटरेक्शन करते हैं, वहाँ आपका एक बॉन्ड डेवलप होता है टीचर और स्टूडेंट के बीच में, जो कि आपको लर्निंग में बहुत ज़्यादा मदद करने वाला है। दूसरा जो है वो है पीयर ग्रुप मोटिवेशन। जब आप क्लास में जाते हैं तो जो आपके साथ पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके साथ आपका डिस्कशन होता है। यदि कोई डाउट आया टॉपिक में तो आप उनके साथ भी डिस्कस कर सकते हैं और एक दूसरे की परफॉर्मेंस देखते हुए बच्चे एक दूसरे को मोटिवेट करते हैं, तो ये बहुत बड़ा फैक्टर है लर्निंग के लिए। तो peer group motivation is highly needed. अगर आपको जो है अच्छा करना है एग्जामिनेशन में तो ये दूसरा फैक्टर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा है कि डाउट आस्किंग बहुत इफेक्टिव होती है क्लासरूम में, क्योंकि बच्चा जब टॉपिक के बारे में टीचर से कोई डाउट रेज करता है तो वन टू वन डिस्कशन होता है और टीचर को पता होता है कि ये बच्चा सीख पा रहा है या नहीं सीख पा रहा। तो डाउट आस्किंग सबसे इफेक्टिव मीडियम जो है वो हो सकता है क्लासरूम कोचिंग के द्वारा। चौथा है homework इवैल्यूएशन। सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है तैयारी के दौरान कि बच्चा थ्योरी करने के बाद घर जाकर homework करे, यानी कि क्वेश्चन की प्रैक्टिस करे। तो homework इवैल्यूएशन जब बच्चा अगले दिन क्लास में जाता है तो उसके मन में एक डर होता है कि टीचर जो है कॉपी चेक कर सकता है, तो इसलिए बच्चा जो है वो homework करने की आदत डालता है और ये चीज़ उसको मोटिवेट भी करती है। तो आसपास में जो बच्चों के साथ वो बैठा होता है, अगर वो homework करके ला रहे हैं तो ये भी एक मोटिवेटिंग फैक्टर होता है बच्चे के लिए कि मुझे और मेहनत करनी है। तो homework का जो सही इवैल्यूएशन हो सकता है वो टीचर के द्वारा क्लासरूम कोचिंग में ही हो सकता है कि इंडिविजुअल बच्चे का homework चेक करना और उसका एनालिसिस करना कि उसकी प्रोग्रेस कहाँ तक जा रही है, उसका इवैल्यूएशन सही तरीके से इसके द्वारा हो सकता है।
तो ज़्यादातर बच्चों ने, जैसा मैंने कहा कि रिकॉर्डेड लेक्चर्स को बेटर माना है Live classes से, तो उसके दो कारण हैं। पहला कारण है कि there is no waiting period. जब आप recorded lectures देख रहे हैं तो आपको रुकना नहीं पड़ रहा है, आप अपनी सुविधा के हिसाब से किसी भी टॉपिक को किसी भी समय पढ़ सकते हैं, तो आपको वेट करने की आवश्यकता नहीं होती है जैसा कि Live classes में करते हैं बच्चे, तो आपको वेटिंग पीरियड इसमें नहीं मिलेगा। दूसरा, वेल डिफाइंड कंटेंट है, यानी recorded lectures में लेक्चर होने के बाद उसका जो एक कंटेंट है वो डाला जाता है साथ में, तो पता होता है बच्चे को कि इस लेक्चर में, पर्टिकुलर लेक्चर में कौन-कौन से सब टॉपिक्स कवर्ड है, तो ये उसको रिवीजन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। इसके बाद जो है हम बोलें कि न्यूक्लियॉन ने जो अपना अप्रोच डेवलप किया हुआ है, जो एक प्रोग्राम डेवलप किया हुआ है, उसकी खासियत क्या है। तो हमारे प्रोग्राम के दो पार्ट हैं, recorded lectures and live classes. Recorded lectures हमारे पास हैं थ्योरी के लिए और Live classes हमारे पास है डाउट एंड डिस्कशन के लिए। तो जैसा कि मैंने कहा कि बच्चे लर्निंग के लिए बेटर मानते हैं recorded lectures को, तो आप इस मोड का यूज़ करके थ्योरी अपना स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, क्लास नोट्स बना सकते हैं जिसे रिवाइज भी करेंगे टाइम टू टाइम। और दूसरी बात, पढ़ते समय यदि थ्योरी में कोई डाउट आता है या क्वेश्चन में कोई डाउट आता है तो उसके लिए आप Live classes अरेंज, हमारे द्वारा अरेंज की जाती है, जहां आप अटेंड करके Live class में अपना डाउट पूछ सकते हैं और क्वेश्चंस के बारे में डिस्कशन करवा सकते हैं। दूसरे फीचर्स न्यूक्लियॉन के क्या-क्या हैं कोर्सेज के, वो मैं बताना चाह रहा हूँ। तो सबसे पहली खासियत है कि ये सारे जो कोर्सेज हैं तैयार किए गए हैं आईआईटीएन फैकल्टीज़ के द्वारा, जिन्होंने Kota में पढ़ाया हुआ है, कई सालों तक पढ़ाया हुआ है, ठीक है। ये जो लेक्चर रिकॉर्डेड हैं ये Kota के क्लासरूम में रिकॉर्डेड हैं और विद स्टूडेंट रियल एनवायरनमेंट में रिकॉर्डेड है। तो जब भी आप इन लेक्चर्स को देखोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि हम क्लासरूम में ही बैठे हुए हैं, बच्चे डाउट पूछ रहे हैं और आपको एक प्रेजेंस फील होगी, एक एनवायरनमेंट फील होगा रियल क्लासरूम का। हम स्टडी मटेरियल देते हैं Kota का डीपीपी और एक्सरसाइज की फॉर्म में, जिसको बच्चा सोल्व करेगा और क्वेश्चन Live classes में पूछेगा। सबसे बड़ी बात, हमने कंटेंट को बहुत ऑर्गेनाइज मैनर में रखा हुआ है। आपको पता लगेगा कि इस टॉपिक के बाद ये टॉपिक पढ़ना है और हर टॉपिक में सब टॉपिक का अरेंजमेंट हमने Kota की कोचिंग के अकॉर्डिंग ही पढ़ा कर रखा हुआ है। ऑनलाइन टेस्ट हम साथ में लेते हैं जो कि यूनिट वाइज भी होते हैं, फुल सिलेबस वाइज भी होते हैं। टॉपिक वाइज टेस्ट भी हमारे रखे हुए हैं। कॉस्ट कंपैरिजन कर रहे हैं हम कि यदि कोई बच्चा क्लास ट्वेल्थ में पढ़ रहा है तो उसको कितनी फीस पे करनी पड़ेगी डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे। तो न्यूक्लियॉन प्लेटफॉर्म पे पर ईयर बच्चे के लिए सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का कोर्स है। वहीं मैं इसको कंपेयर करूं Unacademy के साथ तो थर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ का कोर्स है साल भर का, और Vedantu के साथ कंपेयर करूं तो ये लगभग फोर्टी थाउजेंड रुपी का एक साल का कोर्स है। तो हम देख सकते हैं कि कोर्स के मामले में न्यूक्लियॉन ने ये बहुत इकोनॉमिकल कोर्स प्राइस रखी हुई है और ये हमारा सोशल इनिशिएटिव है कि बच्चा, हर बच्चा तैयारी कर पाए ऑनलाइन के माध्यम से।
इसमें जो है आपको क्या करना है, you have to download Nucleon Kota app from Google Play Store and Apple Store as well. और अगर इसके बारे में, प्रोग्राम के बारे में ज़्यादा आपको जानकारी चाहिए तो you can call us at given number. हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं आप और हमें मेल भेज सकते हैं support@nucleonplus.com पे। धन्यवाद।